हेलो दोस्तों, Jeet Academy 247 में आप सभी का स्वागत है और आज Ke is Video में हम लोग डिस्कस करेंगे 13 जनवरी 2021 के आए हुए टॉप न्यूज़ के बारे में, जो कि SSC, Banking और Railway एंड और अदर एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए देर न करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए आज 13 जनवरी 2021 का कौन-कौन से न्यूज़ आए हैं, तो सबसे पहला न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। ये देखिए हमारे बहुत ही वेस्ट रिस्पेक्टेड पर्सन की बात करें तो national youth day is celebrated every year on twelfth January. जो इनकी भारतीय जो राष्ट्रीय युवा दिवस जो है हर साल 12 जनवरी को मनाया जाता है दोस्तों। तो हमारे स्वामी विवेकानंद जी के शुभ अवसर पे, उनके जन्मदिन के शुभ अवसर पे ये नेशनल यूथ डे मनाया जाता है, आपको याद रखना है 12 जनवरी। चलिए नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ चलते हैं। इसी से रिलेटेड क्या है देखिए, नेशनल यूथ डे जो है is celebrated on 12 January being the birthday of Swami Vivekananda. और in 1984 the government of India declared this day as youth national, national youth day. Since 1985 the event is celebrated in India's every year. देखो 1985 से ये मनाया जाता है। 1984 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिक्लेयर किया था कि इनके जन्मदिन के शुभ अवसर पे नेशनल यूथ डे मनाया जाएगा, तो 1985 से आरंभ हो गया है, अब तक मनाया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ चलते हैं। न-, अगला जो न्यूज़ है फ्रेंड्स, देखिए हर दूसरे साल होने वाले समुद्री रक्षा अभ्यास सी विजिल 21 के दूसरे संस्करण का आयोजन 12-13 जनवरी 2021 को किया जाएगा। तो आपको याद रखना है कि the second edition of biennial pan India coastal defence exercise sea vigil, vigil 21 will be conducted on 12 and 13 January. ठीक है, तो ये याद रखना है डेट। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ चलते हैं। देखिए यहाँ पे न्यूज़ है veteran journalist and Padmashri awardee, Turlapati, ठीक है, Turlapati, Turlapati Kutumba Rao has passed away recently, he was 87। यानी कि वयोवृद्ध जो पत्रकार हैं और पद्मश्री अवार्डी तुर्लापति कुटुंबा राव जी का हाल ही में निधन हो गया है, वो 87 वर्ष के थे, तो इनका नाम इंपॉर्टेंट बनता है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ चलते हैं। इन्हीं से रिलेटेड क्या है, Kutumba Rao who became a journalist at 14 had the distinctions of serving a secretary to the first chief minister of Andhra Pradesh. जो आंध्र प्रदेश के फर्स्ट चीफ मिनिस्टर थे ना, उनके सेक्रेटरी रहे हैं ये। और टुगु, टंगुटुरी Prakasam Pantulu in 1950। Okay, government of India conferred Padmashri on Kutumba Rao in 2002, यानी कि 2002 में इनको पद्मश्री मिला था। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए एक और ऑबिचुरी न्यूज़ आ गया है। जाने माने जो खगोल वैज्ञानिक प्रोफेसर शशि कुमार मधुसूदन चित्रे का हाल ही में निधन हो गया दोस्तों, वो आपका 84 वर्ष के थे। यानी कि रिनॉन्ड जो astrophysicist professor Shashi Kumar Madhusudan Chitre has passed away recently, he was 84। चलिए इनके रिलेटेड क्या है देखिए यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने honoured him in 2012 with Padma Shri Bhushan, the Padma Bhushan, the third highest civilian जो अवार्ड होता है उनको दिया था for services to the science, science के सर्विस के लिए। चलिए नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट न्यूज क्या है दोस्तों, सिटी यूनियन बैंक जो है C U B announce that it's, it has launched WhatsApp banking, यानी कि सिटी यूनियन बैंक जो है ना उसने घोषणा किया है कि वो व्हाट्सएप बैंकिंग लॉन्च किया है। चलिए याद रखना है व्हाट्सएप बैंकिंग किसने लॉन्च किया है, तो C U B city union bank ने किया है। चलिए नेक्स्ट है जीडीपी से रिलेटेड आया है। According to, according to ICRA India's gross domestic जो प्रोडक्ट है GDP growth rate is projected to 10.1% in the financial year 2021 to 2022, यानी कि आईसीआईसीआई, अ, जो है, अ, सॉरी इकरा आईसीआरए के अनुसार भारत के सकल घरेलू उत्पाद जो है कि वृद्धि दर 2021-22 में, अ, 10.1% रहने का अनुमानित है, तो याद रखना है इसका। चलिए नेक्स्ट जो आपका न्यूज आया है, न्यूज है केंद्र सरकार ने ट्राई के पूर्व प्रमुख आर एस शर्मा को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के प्रशासन के लिए एक अधिकार प्राप्त समिति का अध्यक्ष चुन लिया है। यानी कि यूनियन गवर्नमेंट ने अपॉइंटमेंट किया है, अपॉइंटमेंट दिया है आर एस शर्मा जी को, किस लिए? फॉर्मर ट्रायर चीफ हैं ये और chairman of an empowered committee for the administration of COVID nineteen vaccine. Covid nineteen जो वैक्सीन दिया जाने वाला है ना 16 तारीख से, तो उसके लिए एडमिनिस्ट्रेशन का जो पदभार संभाला है इन साहब जी को संभाला गया, दिया गया है आर एस शर्मा जी को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो है आपका न्यूज आया फ्रेंड्स, ये देखिए जम्मू और कश्मीर में एलर्जी, एलजी सॉरी एलजी मनोज सिंह ने पारदर्शी, जवाबदेह और उत्तरदायी शासन नियुक्ति, अ, स-, सुनिश्चित करने के लिए जम्मू और कश्मीर भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के विभागीय सतर्कता अधिकारी पोर्टल और मोबाइल एप्लीकेशन सतर्क नागरिक लॉन्च कर दिया है। तो याद रखना है कि जो जम्मू कश्मीर है, अ, इनके, अ, एलजी मनोज, मनोज सिन्हा जो, जिन्होंने लॉन्च किया है मोबाइल एप्लीकेशन सतर्क नागरिक and departmental vigilance officer portal, दो चीज़ लॉन्च किया है, अ, ऑफ जम्मू कश्मीर में एंटी करप्शन के अकॉर्डिंग है ना, bureau for ensuring transport transparent accountability and responsive, uh, governance के लिए, ठीक है। तो ये पोर्टल याद रखना है नाम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे न्यूज़ हमारा आया है, भारत की जो जिग्गेट डोलमा ने ढाका और मैराथन 2021 में चौथा स्थान हासिल कर लिया है, तो इनका नाम इंपॉर्टेंट बनता है जिग्गेट डोलमा, इन्होंने, अ, चौथा स्थान, अ, हासिल किया है ढाका मैराथन में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इन्हीं से रिलेटेड क्या है यहाँ पे देख सकते हैं, जो फुल मैराथन जो हुआ है, मैं इसमें Bahadur Singh of India became the champion in the men's category और पुष्पा भंडारी ऑफ नेपाल जो है ये बिकम हुई है सेम विमेंस कैटेगरी में चैम्पियन, ठीक है। और मेंस में बहादुर सिंह जी हमारे इंडिया के, ठीक है, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ते हैं। देखिए Nitin Gadkari will launch an innovative new, new paint Khadi Prakriti paint, Khadi Prakriti paint developed by the Khadi and village, village industrial commission. देखिए क्या है, नितिन जो गडकरी हैं खादी और ग्रामोद्योग आयोग द्वारा विकसित एक नया पेंट खादी प्राकृतिक पेंट लॉन्च करेंगे, ठीक है, याद रखना है। अगला जो न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं, अगला न्यूज़ देखिए यहाँ से इसरो से रिलेटेड है। कह रहा है ISRO will be adopting hundred Atal tinkering labs across the country to promote education in the field of S T E M, space education and space technology related innovation for school students. देखिए बहुत ही अच्छा एक कदम उठाया गया है जो इसरो के इसरो जो है स्कूल के छात्रों के लिए एस टी ई एम अंतरिक्ष शिक्षा और अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी से संबंधित नवाचारों के क्षेत्र में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए देश के सौ अटल टिंकरिंग लैब अपनाएगा, ठीक है। तो ये टिंकरिंग लैब बनेगा जिसमें स्पेस से रिलेटेड जानकारी बच्चों को स्कूल में ही दिया जाएगा, ठीक है, जो कि बहुत ही बढ़िया पहल है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। ये न्यूज़ लास्ट था, ठीक है। तो चलते चलते इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा कि यदि हमारे सोशल मीडिया अकाउंट से जुड़ना चाहते हैं friends, Facebook, Twitter, Telegrams, Instagram, Pinterest और हमारा वेबसाइट भी है, उसे विजिट करना चाहते हैं तो सारा का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्ट पिन अप कर सकते हैं, वहाँ से आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं। चलते चलते आपसे अनुरोध है कि यदि वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कुछ अपना सुझाव दें ताकि हम लोग और इम्प्रूवमेंट कर सकें। और यदि हमारे चैनल पे आज नहीं आए हैं ना, पहली बार आए हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए मिलते हैं अगले अपडेट्स में, तब तक के लिए good bye, take care, thanks a lot, जय हिंद, जय भारत।